नमश्का दर्शक मित्र जर्मत के पुगाल में आपका स्वालत है नॉर्ट वेस्ट डिस्टिक के शाली मार बाग स्नैचिंग मामले का हुआ खुलासा दिले में नॉर्थ वेस्ट जिले के शालिमार बाग्थाना पुलिस ने स्नैचरिंग के एक मामले का खुलासा करते हुए चार लोगों को गिरफतार किया हैं इनमें से दो नाबालिक हैं गिरफतार किये गए लोगों से शीना गया मोबाईल और वारदात को अंजाम देने में इस्तिमाल की गई स्कूटी भी बरामत की गई है सभी आरोपी पहली बार अपराध करने वाले पाये गए हैं और उन्होंने आसानी से पैसा कमाने के लिए ये अपराध किया नॉर्थ वेस्ट डिसीपी जितेंद्र कुमार मेना के नुसार पांच मई को तड़के साड़े त सवार चार लोगों ने उसका बैग चीन लिया बैग में रेटमी का मोबाईल और उसकी शर्ट थी इसके बाद आरोपी फरार हो गए शुकायट के आधार पर थाना शालीमार बाग में मामला दर्स करत लिया गया और जाच शुरू कर दी गई मामले की गंबिरताओ और घटना की प्रकुती को देखते हुए सब इंस्पेक्टर संजीव वर्मा, थाना ध्यक्ष, शालीमार बाग थाना और एसीपी शालीमार बाग के निकट निरिक्षन में हैट कॉंस्टेबल, लीला राम और हैट कॉंस्टेबल राजेश की एक समरप जिसमें मुहमद शकिल, कमल उर्फ सनी और दो अन्य नाबादिकों को पकड़ने में सफलता मिली, पुछताच के दोरान उन्होंने मामले में अपनी सलिप्ता कबूल कर लिया और उनकी निशान देही पर छीना हुआ मोबाइल फोन बरामत कर लिया गया, उन्होंने ये भी खुलासा किया कि उन्होंने आसानी से पैसा कमाने के लिए अपराद किया वे पहली बार अपराद करने वाले पाए गए, उन्होंने ये भी बताया कि स्कूटी उनके द्वारा मूल चंद कॉलोनी आदर्श नगर से चोरी की गई थी और वारदात को अंजाम देरे के बाद सारोपियों ने स्कूटी को उसे इस थान पर छूर दिया स्कूटी के मालिक को इस बारे में जानकाली नहीं थी एक नाबालिक की निशान देही पर वारदात ने इस्तिमाल की गई स्कूटी बरामत की गई है अन्य मामलों में उनके संभवित शामिल होने का पता लगाने के लि